Polytechnic के सभी सब्जेक्ट सबसे सरल और आसान भाषा में पढ़ने के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन करें ताकि आपको सारे अपडेट मिलते रहें। तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Dream India Polytechnic Study Point में। आज का video lecture polytechnic fifth semester के स्टूडेंट्स के लिए है और आज का हमारा सब्जेक्ट है IMED। और आज हम दो टॉपिक के बारे में बात करेंगे। पहला हमारा टॉपिक है other form of business organisation, मतलब कि अन्य प्रकार के आपका व्यवसाय संगठन। दूसरा हमारी टॉपिक में हम समझेंगे आपकी साझेदारी और आपका सोल पार्टनरशिप क्या होती है, इन दोनों के बीच में क्या अंतर होता है। आपसे जो कि अधिकतर पूछा जाता है कि साझेदारी और आपका सोल, आपका एकल स्वामित्व के बीच अंतर आप बताइए। तो इसके भी जो कि हम बारे में आज हम पढ़ेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक आप लोग जरूर से देखें। सबसे पहले हम पढ़ते हैं अन्य प्रकार के व्यवसाय संगठन। और आप सभी लोगों को बता दें कि अगर आप Polytechnic 5th semester में हैं और अगर आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप जाएँ, वहाँ पर आपको सभी सब्जेक्ट की जो कि है लिंक मिल जाएगी Polytechnic 5th semester की, ठीक है। और हमारे channel पर first year, second year, third year तीनों ईयर जो कि आपको एकदम फ्री में पढ़ाई जाती हैं। चलिए तो आप वापस अपने टॉपिक पर आते हैं कि अन्य प्रकार के व्यवसाय संगठन कौन कौन से हैं आपके। पहला आपका है निगम, दूसरा है सीमित देयता कंपनी और तीसरा आपका है सहकारिता, ठीक। तीसरा क्या है? सहकारिता। सबसे पहले हम जानते हैं निगम क्या होता है। देखिए कॉरपोरेशन क्या होता है आपका, आपका निगम उद्देश्य के, निगम उद्देश्य के लिए अलग-अलग आपकी संस्था है, जो आपका निगम उद्देश्य है उसके लिए आपकी अलग-अलग कंपनियां जो कि होती हैं और एक कानूनी व्यक्ति माने जाते हैं। ये क्या होते हैं? ये कानूनी व्यक्ति माने जाते हैं। इसका मतलब है एक नियम द्वारा मुनाफे को कंपनी की व्यक्तिगत आय के रूप में लगाया जाता है। क्या करा जाता है? एक मत, इसका मतलब क्या है? एक निगम, एक निगम द्वारा मुनाफे को कंपनी के व्यक्तिगत आय के रूप में लगाया जाता है। इसके बाद देखिए निगम सरकार के द्वारा, निगम सरकार के द्वारा बनाए गए प्रावधानों के तरह कार्य करता है। इसमें कोई भी शेयर खरीदकर अपनी भागीदारी सुनिश्चित कर सकता है। एक प्रकार से यह सरकारी संस्था की तरह ही कार्य करता है। इसमें देखिए आपका जो निगम होता है कॉरपोरेशन, इसमें कोई भी जो कि है अपने शेयर्स लगा सकता है, ठीक, उसको खरीद सकता है। इसके लाभ क्या-क्या होते हैं, देखिए इसके लाभ देख लें हम। लाभ तथा हानि निगम के होते हैं। आपके जो भी बिजनेस में आपके लाभ और हानि हो वो आपके निगम के ही होंगे, ठीक। ऋण और नुकसान के लिए मालिक की देयता को सीमित करता है, ठीक। तीसरा आपका है मुनाफे पर केवल एक बार टैक्स लगता है। आपका अगर जो कि है कॉरपोरेशन है तो मुनाफे पर जो कि आपका फ़ायदा हुआ उस पर केवल एक बार टैक्स आपका लगेगा। चौथा है स्वामित्व, स्वामित्व का हस्तांतरण, ठीक है, स्वामित्व का क्या हस्तांतरण। इसके बाद पांचवा आपका है आपका दोहरे कराधान, दोहरे कराधान से बचा जा सकता है। इसके बाद हम इसकी हानियों को देख लेते हैं, इसकी आपकी क्या-क्या हानियाँ जो की है होती है। देखिए कॉरपोरेशन की सबसे पहली हानि आपकी है कॉरपोरेट संचालन महँगा होता है। क्या होता है? कॉरपोरेट संचालन महँगा होता है। दूसरा आपका है एक निगम की आपका स्थापना करना महँगा होता है। एक निगम की स्थापना करना क्या होता है, महँगा होता है। कुछ अपराधों कुछ अपराधों के कारण कॉरपोरेशन आय पर दो बार कर लग जाता है। क्या होता है, देखिए इसकी सबसे बड़ी जो कि हानि है कि अगर आपसे जो कि है कुछ भी अपराध हो जाता है तो कॉरपोरेशन आय पर दो बार जो कि आपका टैक्स लग जाता है। ठीक है, तो चलिए दूसरे बात, दूसरा हमारा पॉइंट है सीमित देयता कंपनी, लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी। ठीक है, इसमें देखिए क्या लिखेंगे हम, सीमित देयता साझेदारी के समान, साझेदारी के समान एक एलएलसी एक साझेदारी की कुछ आय लाभ प्रदान करते हैं। ठीक, करते हुए प्रदान करते हुए मालिक को सीमित देयता प्रदान करता है। अनिवार्य रूप से साझेदारी और आपके निगमों के फायदे एक एलएलसी में जोड़े जाते हैं। क्या होते हैं, इससे जो भी आपका फ़ायदा जो किया होता है वो एलएलसी में आपका जोड़ा जाता है। ठीक, एलएलसी, एलएलसी का फुल फॉर्म आप जान लें, लिमिटेड, ठीक, इसका एलएलसी का आपका फुल फॉर्म है limited liability company, limited liability company LLC. ठीक, इसके देखिए लाभ क्या क्या है, अपनी अलग कानूनी पहचान, ऋण या हानि के लिए कंपनी के मालिक के लिए आपका उत्तरदायित्व सीमित करता है। इसकी हानियाँ देखिए क्या क्या है। पहली तो हानि इसकी होती है स्वामित्व कुछ राज्य कानून द्वारा सीमित है। दूसरा है आपका समझौते व्याप समझौते व्यापक और जटिल होते हैं। इसके जो भी आपके समझौते होते हैं एलएलसी के, ये व्यापक एवं जटिल होते हैं। तीसरे इसमें आता है सहकारी। ठीक, सहकारी में देखिए हम क्या लिखेंगे, यह सहकारी व्यवसाय संगठन है, यह सहकारी व्यवसाय संगठन है जो अपनी जो अपनी सेवाओं का यूज करने वाले को लाभ के लिए आपका स्वामित्व और संचालन करता है। एक आपका स्वास्थ्य सेवा, आपका खुदरा, कृषि, कला और आपका रेस्तरां उद्योग में आम है। ठीक, जो आपके कपड़े वगैरह के उद्योग होते हैं उसमें जो कि ये आम है। सहकारी द्वारा उत्पन्न लाभ और आय को आपका सदस्यों के बीच वितरित किया जाता है। इसे आपका उपभोक्ता करता स्वामी स्वामित्व, ठीक, स्वामित्व के रूप में भी जाना जाता है। तो ये जो कि है आपके तीनों थे जो कि आपके अन्य प्रकार के व्यवसाय संगठन होते हैं, तो उन सभी के बारे में मैं आपको बता दिया। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है, बट आप फिर भी जो कि है हमको देखिए छोड़ना कोई भी टॉपिक नहीं है, सभी टॉपिक के बारे में जो कि है पढ़ते हुए चलना है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा हम उसको आपको डिटेल से समझा देंगे और जो कि है सबसे आसान भाषा में कोशिश करेंगे कि आपको समझाया जाए। अब बात आती है हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, एकल स्वामित्व और साझेदारी के बीच अंतर हमको जो कि है इसमें बताना है। देखिए एकदम जो कि अगर आपने एकल स्वामित्व अच्छे से समझा है और पार्टनरशिप अच्छे से समझा है तो आप इनके बीच जो कि है अंतर अपने मन से भी बना करके लिख सकते हैं, और ये अंतर भी हमने जो कि है आपके लिए अपने मन से बनाकर लिखे हैं। देखिए इसमें उद्योग का मालिक एक ही व्यक्ति होता है, सभी लोगों को पता है जो सोल पार्टनरशिप होती है उसमें किसी भी उद्योग का मालिक केवल एक ही व्यक्ति होता है। पार्टनरशिप क्या है, इसमें मालिक कई लोग होते हैं। पार्टनरशिप में क्या होता है आपके इसके जो कि कई मालिक होते हैं। दूसरा है कि एक ही व्यक्ति सभी निर्णय ले सकता है आपका सोल पार्टनरशिप में। इसमें एक व्यक्ति निर्णय नहीं ले सकता है, सभी साझेदार आपके मिलकर भी मिलकर जो कि है कोई निर्णय लेते हैं। तीसरा हमारा है इसमें पूरे उद्योग का नियंत्रण एक ही व्यक्ति करता है, इसमें इसके पास इसमें सभी के पास होता है, ठीक। इसमें कोई भी आपका निर्णय है उसको कोई भी एक व्यक्ति ले सकता है, या इस जो कि है पूरा कंट्रोल आपके बिजनेस का एक ही व्यक्ति के हाथ में होता है, लेकिन ऐसा आपके पार्टनरशिप में नहीं होता है। चौथा इसमें है, इसमें एक ही व्यक्ति सभी कार्य करता है, इसमें सभी व्यक्ति साझे आपके साझेदार सभी कामों को सभी कामों को करते हैं। पांचवा है, इसमें एक ही व्यक्ति पूंजी लगाता है और इसमें सभी लोग जो कि है पूंजी लगाते हैं। छठवां हमारा है, इसमें उद्योग की गोपनीयता बनी रहती है और इसमें ऐसा नहीं होता है। गोपनीयता का मतलब इसमें जो भी आपके सीक्रेट्स हैं बिजनेस के उसमें ये बने रहते हैं और इसमें ऐसा नहीं होता। कब जब आपसे जो, जो कि है काफ़ी ज़्यादा लोग आपसे जुड़े होंगे तो आपकी जो कि है सीक्रेट्स यहाँ वहाँ हो जाते हैं, गोपनीय नहीं रहते हैं। सातवां है इसमें, इसमें एक ही व्यक्ति लाभ तथा हानि का वहन करता है, इसमें सभी मिलकर वहन करते हैं, ठीक। तो देखिए आठवां आप लिख सकते हैं जैसे क्या कि सोल पार्टनरशिप में जो कि धोखाधड़ी का बहुत ही कम चांस होता है क्योंकि दूसरा आपका पार्टनर नहीं होता है, लेकिन पार्टनरशिप में धोखाधड़ी के ज़्यादा चांस होते हैं। ऐसे ही बना बना कर जो कि है आप, हम कह रहे हैं आप 15 से 20 जो कि है अंतर इसके बीच लिख सकते हैं अगर आपने ये दोनों चीज़ें अच्छे से पढ़ी हैं तो, ठीक है। तो अगर आपने इसके पहले वाले वीडियो लेक्चर नहीं देखे हैं तो सबसे पहले तो इसके पहले वाले वीडियो लेक्चर आप देखें, उसके बाद जो कि है आप इसको एक बार पढ़ लें बस, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, नमस्ते। Polytechnic के सभी सब्जेक्ट सबसे सरल और आसान भाषा में पढ़ने के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन करें ताकि आपको सारे update मिलते रहें।